Hello everyone, welcome back our channel SR study solution. आज की इस वीडियो में हम doctor Faustus written by Christopher Marlowe की समरी के बारे में जानेंगे और इस समरी को हम बड़े ही इजी वे से आपको समझाएंगे। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। The full title of the play Doctor Faustus is the tragical history of the life and death of Doctor Faustus. जो फुल टाइटल है इस प्ले doctor Faustus का वो क्या है? वो है the tragical history of the life and death of Doctor Faustus. ये इसका पूरा टाइटल है। Doctor Faustus तो इसका शॉर्ट टाइटल है। It is a play by Christopher Marlowe. यह प्ले है Christopher Marlowe के द्वारा, based on the Faustus story, जो कि बेस्ड है फॉस्टस की स्टोरी पर। In which a man sells his soul to the devil, जिसमें एक मैन यानी कि एक आदमी अपनी आत्मा को बेच देता है राक्षस को फॉर मनी एंड नॉलेज, यानी कि मनी और नॉलेज के लिए वह अपनी आत्मा राक्षस को बेच देता है। Doctor Faustus was first published in 1604, यानी कि doctor Faustus सबसे पहले पब्लिश हुआ 1604 में, 11 ईयर्स आफ्टर मार्लो डेथ, यानी कि मार्लो की मृत्यु के 11 साल बाद, एंड एट लीस्ट और कम से कम 12 year after the first performance of the play, और प्ले की फर्स्ट परफॉर्मेंस के 12 साल बाद। In this play Marlowe has used the structure of medieval morality play. इस प्ले में मार्लो ने कौन से स्ट्रक्चर को यूज किया है? मेडिवल मॉरलिटी प्ले के स्ट्रक्चर को उपयोग किया है। मेडिवल यानी कि मध्यकालीन और मॉरलिटी यानी कि नैतिकता। In which a man sells his soul to the devil for power and knowledge, जिसमें एक मैन अपनी आत्मा को बेच देता है राक्षस को पावर और नॉलेज के लिए। ये तो था इसका इंट्रोडक्शन, लेकिन आपको एग्जाम में ये इंट्रोडक्शन या फिर पॉइंट बनाकर नहीं लिखना है, आपको पैराग्राफ वाइज ये समरी लिखनी है। जैसे आपने यहाँ पावर एंड नॉलेज पर ये पैराग्राफ ख़त्म किया तो आपको आगे अलग पॉइंट बनाकर और उसको एक्सप्लेन नहीं करना है। सीधा जैसे हमने ऊपर the full title of the play से शुरू किया था ये वाला पैरा, उसी प्रकार आगे वाला पैरा भी लिखना है। जब आगे पैरे आएंगे और तो उसमें हम आपको बता देंगे कि किस प्रकार लिखना है। फिर अब हम समरी पर आते हैं। Faustus is a famous scholar who has already attained mastery over various fields, यानी कि फॉस्टस एक प्रसिद्ध विद्वान है जिसमें उसने विभिन्न क्षेत्रों ने अपना नाम कमाया है। और वो कौन-कौन से क्षेत्र हैं? वो है logic, medicine, law and divinity. But Faustus is not satisfied with his achievements. लेकिन जो फॉस्टस है वो अपनी अचीवमेंट्स को प्राप्त करने पर भी संतुष्ट नहीं होता। He wants to get unlimited knowledge and wealth. वह पाना चाहता है अनलिमिटेड नॉलेज और वेल्थ को। To satisfy his desire Faustus decides to learn necromancy. अपनी इच्छा को संतुष्ट करने के लिए फॉस्टस नेक्रोमेंसी सीखने का डिसाइड करता है। That is black magic. और ये नेक्रोमेंसी क्या है? एक ब्लैक मैजिक है। He sends his servant and calls his two friends Bells and Cornelius. वह अपने नौकर को भेजता है और अपने दो मित्र बेल्स और कॉर्नेलियस को बुलाता है। Bells and Cornelius are magicians. और जो बेल्स और कॉर्नेलियस हैं वो मैजिशियंस हैं। Faustus learns some magical spells from him. Faustus उनसे कुछ जादुई मंत्र सीखता है। चैंटिंग विच कॉज, जिसको जपने से लूसीफर्स मैसेंजर मेफिस्टोफिलिस अपीयर, लूसीफर का दूत मेफिस्टोफिलिस दिखाई देता है। ये लूसीफर तो है एक डेविल, एक राक्षस, और मेफिस्टोफिलिस उसका मैसेंजर है, दूत है। Faustus offers him a deal according to which Faustus will sell his soul to Lucifer. Faustus Mephistopheles के सामने एक ऑफर रखता है और उस ऑफर में वह डील रखता है कि फॉस्टस अपनी आत्मा को लूसीफर को बेच देगा if Lucifer will allow Faustus to live in his freedom for 24 years. यदि लूसीफर फॉस्टस को 24 साल तक अपनी आज़ादी से जीने के लिए एलो करता है तो, and allow Mephistopheles to become his servant, और मेफिस्टोफिलिस को फॉस्टस का दूत, फॉस्टस का नौकर बनने की छूट दे। यानी कि यदि लूसीफर फॉस्टस को 24 वर्ष तक अपनी आज़ादी से जीने तथा मेफिस्टोफिलिस को उसका नौकर बनने की छूट दे तो फॉस्टस अपनी आत्मा लूसीफर को बेच देगा। When Mephistopheles approaches Lucifer with Faustus offer, जब मेफिस्टोफिलिस लूसीफर के पास फॉस्टस के ऑफर के लिए जाता है, the good angel and the evil angel appear. जो गुड एंजल और जो एविल एंजल है वो आते हैं। The good angel advises Faustus to stay away from black magic. जो गुड एंजल है वो एडवाइजेज देता है कि तो ब्लैक मैजिक से दूर रहे। While the evil angel persuades him to make a deal with the devil. वहीं जो एविल एंजल है वो फॉस्टस को डेविल के साथ सौदा करने के लिए उकसाता है। Faustus succumbs to his temptations and rejects the good angel's advice. Faustus उसके लालच के प्रभाव में आ जाता है और गुड एंजल की सलाह को नकार देता है, मना कर देता है। Mephistopheles appears and informs Faustus that Lucifer has accepted his terms, but Faustus must write a bond with his own blood. Mephistopheles फिर से आता है और फॉस्टस को इन्फॉर्म करता है कि लूसीफर ने उसके शर्तें मान ली है, but Faustus must write a bond with his own blood. परंतु फॉस्टस को अपने रक्त से एक बॉन्ड लिखना होगा, agreeing to sell his soul to Lucifer, जिसमें वह अपनी आत्मा लूसीफर को बेचने पर सहमत हो। Faustus gladly writes a bond and thus Mephistopheles become his slave. Faustus खुशी से एक बॉन्ड लिखता है और इस प्रकार मेफिस्टोफिलिस उसका दास बन जाता है। But there are occasions in between when Faustus tries to return his steps. लेकिन बीच-बीच में ऐसे भी अवसर आते हैं जब फॉस्टस अपने कदम पीछे खींचने की कोशिश करता है। But his desire for unlimited knowledge and wealth does not allow him to do so. लेकिन उसकी असीमित ज्ञान व धन पाने की इच्छा उसे ऐसा नहीं करने देती। In fact the conflict goes on in Faustus mind from the very beginning. और वास्तव में यह द्वंद्व फॉस्टस के माइंड में शुरू से ही चल रहा था। गुड एंजल और evil angel portray this inner conflict of Faustus. Good angel और एविल एंजल फॉस्टस के इसी अंतर्द्वंद्व को दर्शाते हैं। क्या अंतर्द्वंद्व था कि क्या वह मेफिस्टोफिलिस को अपना नौकर बनाए और 24 साल बाद अपनी आत्मा लूसीफर को बेच दे या फिर ऐसा ना करे। ये दोनों अंतर्द्वंद्व चल रहे थे फॉस्टस के माइंड में और ये दोनों अंतर्द्वंद्व ही गुड एंजल और एविल एंजल हैं। Faustus asks Mephistopheles various questions about the universe. Faustus Mephistopheles से तरह तरह के क्वेश्चन पूछता है यूनिवर्स के ऊपर। But his answers are unable to satisfy Faustus. लेकिन जब मेफिस्टोफिलिस उत्तर देने लगता है तो फॉस्टस उसके उत्तर से सेटिस्फाई नहीं होता। Faustus tries to go back to the shelter of God. Faustus try करता है भगवान की शरण में जाने के लिए। बट मैफिस्टोफिलिस और जो लूसीफर है वो उसे ऐसा नहीं करने देते। Do not allow him do so. Lucifer summons the seven deadly sins. Lucifer seven यानी कि लूसीफर सेवन डेडली सिंस को बुलाता है टू डिस्ट्रैक्ट फॉस्टस, फॉस्टस का ध्यान बंटाने के लिए और फॉस्टस को इंटरटेन करने के लिए, and entertain Faustus. Faustus and Mephistopheles go to Rome and enter the Pope chamber. Faustus और मेफिस्टोफिलिस रोम जाते हैं और पोप के चैम्बर में इनविजिबली रूप से एंटर करते हैं, यानी कि अदृश्य हो जाते हैं। Faustus plays trick on the pope. Faustus pope के ऊपर एक ट्रिक करता है and hits the pope in the ear, और पोप के ईयर में मारता है। व्हेन ही रिटर्न्स होम, जब वह घर वापस आता है, he receives an invitation from Emperor Charles V of Germany. तो उसे एम्परर चार्ल्स वी का संदेश मिलता है जो कि जर्मनी से है। Faustus dominates the emperor's court. Faustus emperor के कोर्ट में छा जाता है। At the request of the emperor Faustus presents the bodies of Alexander the Great and his wife. Emperor के रिक्वेस्ट पर फॉस्टस प्रेजेंट करता है अलेक्जेंडर द ग्रेट को और उसकी वाइफ को। But in reality they are the souls when whom Mephistopheles has taken from Faustus. लेकिन रियलिटी में वो सोल्स थी, आत्मा थी, जिन्हें मेफिस्टोफिलिस फॉस्टस के कहने पर ले आया था। ऑन रिटर्निंग होम, घर वापस आने पर Faustus is approached by a horse dealer. Faustus के पास एक घोड़े का व्यापारी आता है। Who wants to buy Faustus horse for forty dollars, जो फॉस्टस का घोड़ा चालीस डॉलर में खरीदना चाहता है। फॉस्टस ग्लैडली एग्रीज, फॉस्टस इसके लिए सहमत हो जाता है खुशी से। बट वार्न्स द मर्चेंट, और मर्चेंट को, व्यापारी को वार्निंग देता है to keep the horse away from the water, कि घोड़े को पानी से दूर रख। The merchant does not take his warning seriously, जो व्यापारी होता है उसकी वार्निंग को सीरियसली नहीं लेता। एंड राइड्स ए हॉर्स, और घोड़े पर सवार होकर एंटर्स ए पॉन्ड, एक पॉन्ड में, तालाब में घुस जाता है। Faustus horse which is magical, Faustus का घोड़ा जो कि जादुई था, वुड सडनली डिसअपियर, अचानक से गायब हो गया। When the merchant ask for his money back, जब व्यापारी उससे अपने पैसे वापस लेने के लिए कहता है, Faustus traps him with his magic, Faustus उसे अपने जादुई जाल में फंसा लेता है। And extracts another forty dollars from him, और चालीस डॉलर और उससे ले लेता है। Faustus is fully aware that the bond's चौबीस year term is slowly coming to an end. Faustus को इस बात का पूरा एहसास है कि बॉन्ड के चौबीस वर्षों की अवधि धीरे धीरे समाप्त हो रही है। Now he regrets his action. अब वह अपने कार्यों पर पछतावा करता है। In such a situation good angel and evil angel appear. और फिर गुड एंजल और एविल एंजल आ जाते हैं। The good angel still advises him to go to God and ask for forgiveness. जो गुड एंजल होता है वो उसे अभी भी एडवाइस देता है कि भगवान के पास जाकर माफ़ी मांग ले। But the evil angel insist that it is impossible for Faustus to go to God. लेकिन एविल एंजल इस बात पर जोर देता है कि अब उसका भगवान के पास जाना इम्पॉसिबल है। Faustus consults with his fellow scholars on who is the most beautiful woman in the world. Faustus अपने साथी विद्वानों के साथ इस बात पर परामर्श करता है कि दुनिया की सबसे सुंदर औरत कौन है। All agree on the name of Helen of Troy. सभी हेलन ऑफ ट्रॉय के नाम पर एकमत हो जाते हैं। He tells Mephistopheles that he wants Helen as his girlfriend. वह मेफिस्टोफिलिस से कहता है कि वह उसे यानी कि हेलन को उसे अपनी प्रेमिका के रूप में पाना चाहता है। Faustus thinks that Helen beauty will make him immortal. Faustus सोचता है कि हेलन की ब्यूटी, हेलन की सुंदरता उसे अमर बना देगी, अनश्वर बना देगी। Faustus end day has come. Faustus के अंत का दिन आ गया है। One scholar wants to stay with Faustus till the end. एक साथी विद्वान अंतिम समय तक फॉस्टस के साथ रहने की पेशकश करता है। But Faustus knows that nobody can help him now. लेकिन फॉस्टस को पता है कि अब कोई भी उसकी सहायता नहीं कर सकता। When the clock strikes eleven at night, जब क्लॉक में घड़ी में ग्यारह बजते हैं, Faustus reflect on the actions of his past life. Faustus अपने जीवन के बीते कार्यकलापों पर विचार करता है। When the clock strikes eleven at night, sorry, when the clock strikes half past eleven, Faustus cries for God's forgiveness. जब घड़ी में साढ़े ग्यारह बजते हैं, फॉस्टस भगवान से दया की प्रार्थना करता है। When the clock strikes twelve, the devil comes and take him to hell. और जब घड़ी में बारह बजते हैं, राक्षस आते हैं और उसे नरक में ले जाते हैं। तो ये तो थी इस चैप्टर की फुल समरी जो हमने आपके लिए बहुत ही इजी लैंग्वेज में बना दी है और आपको समझा दी है। अब आपका काम रह गया है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना। Thank you. फिर मिलेंगे ऐसी ही एक और वीडियो के साथ। बने रहें SR Study Solution के साथ।